तो आज का यहां वीडियो हमारे सभी विध्यारतों के लिए बड़ाए महत्पुर्ण होने वाला है क्योंकि आज मैं आपको बिना पड़े जी हां बिना पड़े इंग्लिस में टोपर केसे बने वो तरीका बताऊंगा वो सारी रिसर्च बताऊंगा जिससे आप अच्छे से बन पाओगे ठीके यह मैं हर कई से उठा के नहीं आपको बता रहा हूं क्योंकि यह मेरा सालो का रिसर्च है यह देखिए बच्चों को जो मैंने एक्जाम में के पेपर के टाइम पे मैं बच्चों के जो ट्रिक बताता हो ना पास होने के लिए अच्छे नम्मल लाने के ल कि देखिए चाएय आप 9th मो इसे भी क्लास का एक्जाम दोगे ना तो बिटा सबसे पेशेज को करते समय सबसे पहली बात ये ध्यान रखना है कि आपको अच्छे से अंसे पेशेज को नहीं पड़ना है क्या करेंगे सबसे पहले अपने ना को APPढ़ेंगे देख किसको पढ़ेंगे सबसे पहले प्रस्णों को पढ़ना है और सबसे पहले प्रस्णों को पढ़ते हैं तो सबसे पहला प्रस्ण क्या है दा तूटली फुटली इंगलीस तो आते होगी मेरी तरह ठीक है जो मैं आटक आटक के पड़ूँगा इस तरह से तुम भी पढ़ना पहले है ना बट दा साइनेटिपिक इन्वेंशन बिगन आप्टर दा ठीक है रिवोल्यूशन अब यहाँ पर देख लीजेगा सन दिया हुआ है 1889, 1879 की 1789 की 1779 ठीक है तब इन में से कौन सा सन दिया हुआ है तो अपने को सबसे पहले पेश को खोलना है यहाँ पर और इसमें ध्यान से देख वाच सन तो बिल्कुल बहुत आसान है तो आपको समिदार है पहले का अंसर क्या होगे हमारा 770, 1879 की 1709 ठीक है अब the cabin for the pilot is called a ध्यान से सूनो अब आपको ढूंडना क्या है यहां से लाइन पकड़ना है यह यह लाइन आपको पकड़नी है तो चलिया धूंडते हैं अपन बढ़िया से इसको है न तो यहां पर अपने इसको ढूंड़ेंगे न तो यह आप ध्यान से देखोगे ढूंडो एक केविन तो केविन केविन करते करते जाओ इस तरह से जो केविन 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 बहुत बड़िया तरीका बता रहा हूं बटा है ना बहुत ही बड़िया तरीका बड़ी रिसर्च के बाद बता रहा हूं यह सा नहीं है एक cabin for the pilot लिखा है ब्लिखा है क्या केते है ulla subject ये लिखा है एक cockpit तो ध्यान से देखो कहांपे ये सब देखे किया अब option में यहांपर है आपके पास में यह मिल गया यहांपर है भी बहुत ही बड़िया तरिका है अब अन aeroplane एज अन इंजिनियर डेट दा वर्कड बाई ठीक है तो चलिए अभी देखिए थोड़ा सा वह अंसे पेसे को मैंने यहां पर भी लिख लिया है पहले से यह यह स्थीर लें ना को दिक्कत आती है और ईंजिनियर वर्कड बाई लिखना है तो प्यां से यह आपको द्याह से देखना है इसमें लिख वरकड बाई पेट्रोल ठीके सब्सक्राइब कि नहीं है चलो ठीके चलो कोई बात नीं मुबाइल से नहीं आ शाज अपया रहा है यहां तक का दूसरा देखते हैं वीच दा फॉलोविंग इस दा फास्टेस्ट मिनिंग औप ट्रानस पोर्ट देखो फास्टेस्ट मिनिंग औप ट्रानस पोर्ट सबसे जानदा कुन-कुन से यहां से देखेंगे न यह आपको यहां पर देखते हैं यहां पर देखो देखो अब यह लिखा देखो अब यहां पर वर्ड कहां से पकड़ेंगे इसली लाइन वर्ड पकड़ेंगे ला घुट यहां से लिखाओ दा एयरो प्लीगों के बारे में यहां पर बात अपने को बता रहां है चली बटा बढ़िया से यहां पर अपना का अंसर क्या जाएगा यह एरो प्लेन क्या जाएगा है एरो प्लेन का है यहां पर कर पाओगे अच्छे से कंप्लीट अगला क्या है वी आर लिविंग इंदा देखो वी आर लिविंग इंदा देखो वी आर लिविंग इंदा तो यहां से यहां पर सिरू में लिखा है वी आर लिविंग इंदा एज ऑफ साइंस ठीक है बहुत ही आसान है अंसे पेसे डूंड़ना हमारे बच्चे जो कंफ्यूज होते हैं जिनको लगता है कि नहीं हम इंगलेस में फैले अरे कोई माय का लाल फैल करने वाला नहीं है जब इन बच्चों को टोपर बना दिया ना मैंने यह टेंथे में तो आपको भी बना दूंगा बटाए ना चाहिए आप 11 ते कोई किलास से भी कोई दिक्कत नहीं सब के लिए काम की चीजिए ना चलिए यहां पर अपन देखे पर भी को इसका मतलब टेक पॉफ थिए आपका यहां पर देखने को मिलेगा यहाज ठीक है तो पर औरक्राइब टेक आप आजाएग सक रियूप یहां पर यहां से अ और नाउन ओप रिजेंबल रिजेंबल का जाएगा यहां पर इसी तरह दूसरा कुश्चिन भी आपको चाटना है ठीक है कर सकते हो नहीं कर पाओगे अच्छे से यह करना है तो यह हो गया आप देखो पाँच में से आपका चाहार नंबर पक्क हैं जिसमें देखना प्क में तो पक्क होएख चाहर डहीं करना से केसे बीना पड़े भी कर सकते हो तो यह आपका पड़ना है केरफुली तरीके से और पांच ने पांच दस नमबर तो लेकिन चली एक एक नमबर छोड़ देते हैं तो आठ नमबर आपके पक्के हुए है ठीक है इसके बाज में आता है नोट्स और टाइटल यहां पर लिख आप देखें में आपको पता भी देता हूं देखें पहला तरीका तो यह है आपका ठीक है इस तरीके से बिटा नोट्स से लिखते हैं कोई सी एक लाइन लिखते है जो इसमें यूसफुल है और उसके बारे में संबंदित यह पांच की वर्ड यहां पर लेकिन आपका एक क्योंकि ऐस से बड़ी चीजे व्यक्ति ने सोच लिया कि नियुक्र सब्सक्त neither और अब सब्सक्राइब नोच से बनाते डाइम क्या करोगे सबसे बहातरीन तरीके से आपको क्या करना है वो भी मैं बता देता हूँ ठीक है आपको इस तरह नोटस बनाने देखो नमबर एक डाल दिया यह नमबर डूड़ दिया इस तरीके से इतना सब्सक्राइब अभी कैसे लिखोगे यहां से आपको इस पेसेज में से जो अच्छी चीज जमें जो अच्छा लगे वह यह से पांच लाइन लिख देना इस तरीके से लिख दोगे मन से पॉइंट बना दिया वो लिख दोगे यह ठीक है भयू अब इसमें क्या होगा क तीन नमर नोट ससकह है तो आट और दोदोग्स हो गया है तो यह तो पांच नमर का निभन तो पांच पै तो नमर आपको निभन में दे का वो तो escort निवन में हो गिया तो यह आपका 14 मों ठीक है 24 चौदा हो गया था उधर और दॉधर चार के बाद में चवदा हो किए 14 और चार 18 ऑठारा के बाद में ये तो आपको मरे बस्तारी बच्चे को आता नहीं थिक है क्योंकि वो रहता है एक चीतर दिया चित्र के ऊपर से आपको लिखना रहेगा तो यह अपने को कम सूच पढ़ती है अब इसमें तुक्का जब लगाओ तो मैंने बिल्कुल तरीके से आपको समझाता हूँ यह चीजे तो ठीके चेनल पर जाके देख ले न आप ठीके यहां से पांच और पांच और मेरे द्वार रहे बताए गे न आप तो साथ नंबर की जवाब दर ले लो साथ नंबर की करेक्टेड ठीके तो कितना होगी आपका ठारा और साथ कितना हो जाएगा आपका है ना पत्चीस जोड़ लो ठीके अब इसके बाद में यहां से चार नमर इसका तुक्का लगाते हैं ठीके तो यह भी आपका एक से दो नंबर का पुक्का हुआता है तो 27-29 अब यहां से अपन को से नंबर यह चाटने वाला तीन नंबर में से दो नंबर जोल लो चलो ठीक है मैं हमारे बच्चों का मनुबल बढ़ाने के लिए इसा कर रहा हूं न तो किता हो गया 30 और 32 हो गया है तो चलिए एक कुस्चन में आपको यहां से जेसे मान के चलिए आपको यह कुस्चन करना है कुंसा कोई सब्सक्राइब ले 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 लेते हैं यहां से वाट काइंड ओप टीचर डिड़ ठीके मार्ज एंड टोमी है इतना हो गया है चलिए अब इसको मैं सॉल्यूशन आपको क देखे बताता हूं किसे आप लिखो गए ना विटा यहां से देख सकते हैं आपके कोपी इस तरह की कोपी देए रहती है कई बार बोड एक जाम के लगाती है को पर आपकी तैसी सेंबल कोपी रहती है इसमें आपको बढ़िया से क्लाइन खिच ले नहीं है यह लाइन का में लिए इसे तशी के दोगे धिन meँ करना है अपने को यहां से यहां से यहां तक तो पूरा उताल लेना है बढ़िया से तरीके से बता रहा हूं बड़ा मैं तो आप दोने मेंको यह बता हूं बटूर्चों कोई सम Hajलोकी वह ने ज्यान है यह इसा बता हूंगा कि बिल तो यहां से पूरा एक-एक स्प्लिंग देखके टीप लेते हैं क्या वाटीज तो आपको पता ही यह नहीं आता है यहां पर जाएगा यह कि इस पेशल एस पीए सी आई एल पूरा ध्यान से देखना है थियोरी ओप री यह इंदिट विट है इतना हो गया इस अब इसमें द्यान से देखना आपको क्या चीज़िश है अब यह आगे का उत्तर आदी नहीं साप आप क्या करें क्या ठीके तो भैयू इतना हो सिरु सिरू करूंगा मैं यह यह सार यहान किले पूरी सुनना ध्यान से बात को ना यह बेट और आईवाज कि आईवाज नर्वस कि यह उत्तर बनाना सिखाते हैं इसी तरीके से कोई सा भी कुश्चन आपके पास आए ठीक है कर पाओ कोई सही आए जो अच्छे से आते वो तो कर दोगे जो नहीं आते वो इस तरीके से बना बना के लिखना मन से पेले तो इसमें यह से यह कुश्चन है यह कुश्चन एक बार बना के देखते हैं हमारे बच्चे जैसे यह यहां पर यह मैंने भी बताया था यहां से देखेंगे टीचर टीचर डीड तो आएगा नहीं क्योंकि वाट काइंड हो पर गहने तो टीचर मार्ज एंड टोमी हैव और है एक्जामिनर वो पहले तो सबसे पहले सिरुवात की लाइन पड़ता है और किवह आंते में आई हो मैं हर साली ठीक है तो गलत जान करनें दूंगा तुक्का लगाना है अच्छा आप यह दी बताई है मेरे को आप फिरी बेचे रहे थीक है छोड़के आ गये थे तो कि एक भी नमबर मिलता क्या यह दो नमबर कहा है तो वह सामने वाला यदि पढ़ भी लेगा ना तब भी सोच विचार करके आपको एक नमबर पक्का देगा और देगा ऐसा आज तक नहीं हुआ है कि नहीं पूरा गलत है तो नहीं ऐसा कट करेगा नहीं बच्चे ने कोशिस किय है चलिए तो इसको अपन एक नमबर दे देते हैं तो यहां से आपकी एप्लिकेशन नहीं सिरू होती है तो यहां पर है राइट लेटर तो यूवर प्रेंसिपल ठीक है तो यूवर एफोर डेस सिक लिव एज यू आर सफरिंग फ्रॉम फिवर ठीक है यहां से तो चलिए अब एप्लिकेशन को अपने अच्छे से सोल्व करते हैं तो यहां से एप्लिकेशन है आपकी यह तूदा प्रिंसिपल गवर्मेंट हायर सेकेंडरी स्कुल खड़ी जो भी आपका छेत्रे उसको लिख देना है ठीक है उतनी चीज़ समझ में आई आपको यदि यह आपका तो दा हैड मास्टर लिखना है तूदागलास्टर टीचर बोले तो लिखना है यहां पिलाल अपने को प्रिंसिपल लोला चलिए प्रिंसिपल लिखते हैं सबजेक्ट अन एप्लिकेशन फोर शिकली बीमारी के लिए एक चुट्टी के अउकास लिखनी है एक अरजेंट हो बेग ने निवेधन प्रात्ना करता हूं तुसे बेग का मतल़ हात जोड़ कर मांगना ठीक है तो मैं हात जोड़कर आपसे विनम्र निवेधन करता हूं क्या करता हूं आई एम ए स्टूडेंट मैं एक विध्यारती हूँ ओप क्लास तेंथ है यहां पर तेंथ रिखा है अपने को क्या कर लेना है मेरे बाबु सोना हन अपने को कर लेना है ना इन थे ना ठीक है क्यों कि अपन ना इन थे को बच्चे है ना ओप यूवर इस्कूल आई हैव बिन सप्रिंग मैं पीडित हूँ किस से पीडित हो भाया फ्रोम फीवर बुखार से सिंस यस्टरडे दाल दोक्टर है जेडवाइजड डोक्टर ने मुझे सला दिये तो टेक बेड रिष्ट रिष्ट लेने कि मुझे डोक्टर ने सला दिये सो आई कैन नोट या कन अनेबल ठीक है आई केना नेबल तू अटेन दा किलास इसलिए मैं तेन करने में है संमर्द हूं किरप्या आपसे निविदन है कि मुझे दो दिन की छुट्टी देने की गरपा करे ठीक है यहां से ठीक है यूँ इसके बाद मेहना एक एप्लिकेशन और आपसे पूछी जाती है जो कुंसी रेती है उसे भी देखते हैं यहां पर इसकॉलर्शिप की पी गया जारों गम तो फिर भी मिटा नहीं इसकॉलर्शिप वाली एप्लिकेशन है थोड़ा चोटा कर लें यह बात है देखिए टू दा प्रिंसिपल गवर्मेंट हायर सेकेंडरी स्कूल सब्जेक्ट एप्लिकेशन फॉर फुल्फी कॉंसेशन याने की स्कॉलर्शिप के लिए एप्लिकेशन यह है सर आई बेक्टू सेडेट मैं आपसे कहना चाहता हूं वही फिल्म आई एम ए स्टूडेंट मैं क्या हूं विध्यारती हूं और क्लास यहां पर रिड्रेस लिखाना इसका मतलब यहां पर आप नाइन ते कर दो हूं और क्लास स्कॉल आपकी स्कॉल माई फादर मेरे पिता जी क्या है गरीब किसान है सो ही के नोट पे माई पीस वो मेरी फीस भरने में क्या है आसमर्त हैं काइंडली ग्रांट मी फुल भी ठीक है कॉंसिएस थेंक्यू सार यूवर्स ओविडेंटली यहां पर फलाना सिंग धिमका आली चरणन की राम चरण जो हो आप लिख देना है ठीक है और यह अपको आपकी क्लास का नाम लिघ देना है ठीक इतना पिछागरीकशी को चांश में है तो यह टीसी के लिए क्योंकि हर जीलों में अलग तरह के पेपर आते हैं इसलिए मेरा उद्देश क्या है हमारे बच्चों को सही जानकारी दे ले